टेकराम जी, जो आपके गांव में पंचायत हुई है सुबह, वो कह रहे हैं कि आपने पाँच लाख रुपए लिखवाए थे उस रैली के दौरान, बाद में नहीं दिए, उसका क्या सच है?
कुछ भी नहीं, ना कोई लिखा है किसी ने, ना कि कोई बात है, सब झूठ बोलते हैं। झूठ का प्रोपगंडा, एक बदनाम आदमी की छवि को खराब करने के लिए। पैसा तो मैंने तो आज तक गौशाला में जितने भी पैसे दिए, मैं हालांकि मैं किसान हूँ, किसान से ज़्यादा मेरा कोई फैक्ट्री नहीं, कोई मैं सबसे ज़्यादा पैसा देता हूँ।
नमस्कार साथियों, मैं Aman Pillania, आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो साथियों, आज हमारे साथ हैं कंडेला खाप के प्रधान tekram kandela जी, जो उत्तरी भारत में जो खाप पंचायतें हैं उनके राष्ट्रीय संयोजक भी हैं। तो आज हम उनसे बात करते हैं कंडेला खाप का जो मुद्दा गरमाया हुआ है सुबह से। कंडेला खाप के जो प्रधान टेकराम जी हैं उनकी गैर मौजूदगी में जो खाप प्रधान बदल दिया गया है, तो उस पर हम क्या सच्चाई है टेकराम जी से जानते हैं। नमस्कार टेकराम जी।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।
टेकराम जी, आज सोशल मीडिया पर सुबह से ही मुद्दा गरमाया हुआ है, जो कंडेला गांव में किसान इकट्ठे हुए हैं, इकट्ठा हुए हैं गांव के जो व्यक्ति हैं, उन्होंने कहा कि हमने टेकराम जी को बदल दिया है और जो गांव के पूर्व सरपंच थे ओम प्रकाश रेड्डू को खाप का नया प्रधान बना दिया गया है। उन्होंने आरोप आप पर राजनीतिक आरोप और चंदे का आरोप लगाया है कि आपने जब rakesh tikait आए थे कंडेला गांव में जो पंचायत हुई थी उस दौरान उस दोन उस दिन आपने मतलब कहा था कि मैं चंदा दूंगा पाँच लाख रुपए, तो बाद में आपने चंदा नहीं दिया, तो उसकी क्या सच्चाई है?
जबकि ये आज के जो मुद्दा बता रहे हो आप, मैं तो कल भी यहाँ कुरुक्षेत्र करनाल उस साइड में जा रहा था किसानों की मीटिंग के लिए, और वो हमारे में तो मैं आज भी कोई सोशल मीडिया पता लगा, हमने तो इस बात का कोई पंचायत का ना तो कोई पंचायत हुई गांव में, मैंने पता भी कर लिया लोगों से फ़ोन करके। छत्तीस बरादरी के लोग इकट्ठे होते हैं, खाप का प्रधान बनाने का एक सिस्टम होता है। खाप का प्रधान हमेशा सारे गांव जितने भी कंडेला खाप में गांव हैं उनके सभी गांवों में चिट्ठी पाड़ी जाती है। जो मौका प्रधान वो चिट्ठी बड़ा पढ़ता है, वो के कारण बनाते हैं। इस तरह कोई पाँच लाख की जो बात है, rakesh tikait के बारे में मैंने ऐसी बात रही, वो पाँच लाख की कोई बात ही नहीं करी, ना मेरे पास कोई चंदा लेने आया, ना मेरे पास के कोई, मैं तो सबसे पहला चंदा दो बार तो मैं सबसे ज़्यादा गांव में चंदा मैं दे चुका हूँ। जितना भी चंदा जो जिस तरह की पैसे लगाए उसमें हमने के कारण सारे उनसे ज़्यादा पैसे दिए, दो तीन बार तीन बार चंदा दे चुका हूँ मैं, जबकि गांव के लोगों ने तो कम दिया, उससे ज़्यादा ज़्यादा मैं दे चुका हूँ। और जहाँ कर ये rakesh tikait या जो तीन फरवरी की जो महापंचायत आई, इसमें लाखों लोग यहाँ दिल अपने इसमें आए जो रैली में, किसान रैली में। इसके बाद तो एक ऐसी इतनी भीड़ जुट गई इसमें, क्योंकि मैं भी सारे संपर्क में हूँ भारत में, मैं उनतीस साल से खाप का प्रधान भी हूँ, नेशनल कन्वीनर भी हूँ, खाप पंचायत का राष्ट्रीय संयोजक भी हूँ। मैंने सारी स्टेटों में राष्ट्रीय जन कल्याण मंच के प्रधान भी बना रखे, मैंने सारा फ़ोन भी करे हैं, चार सौ पाँच सौ जितने मीटिंग करी है, उसमें लाखों आदमी इतनी भीड़ उमड़ गई जो सीआईडी को भी नहीं पता चला। उसके बाद हरियाणा के जो लीडर हैं, चाहे जेजेपी का हो, चाहे कांग्रेस का हो, चाहे बीजेपी का, सब कमरोड़ होगी।
भाई टिकैत के बाद देख तो हरियाणा में बड़ा चेहरा tekram kandela हो गया। tekram kandela कदे कल ना मुख्यमंत्री बन जाए, एम एल ए बन जाए, एम पी बन जाए, लेकिन हम स्पष्ट बात कर चुके हैं टिकैत रा, rakesh tikait भी चुड़नी भी, भाई हमें ना कोई चुनाव लड़ेंगे, हम तो किसानों के मुद्दे के लिए हैं, ना हम किसी की टिकट मांगते, हम तो है किसाना समस्या हल हो। जो इस टाइम तो इन लोगों ने जो इस तरह का ये प्रोपगंडा है सरकार की साजिश थी, इस तरह तो इस टाइम तो करना नहीं चाहिए था। अगर कोई बात थी तो मेरा तो बात करते आ गया। मैं मैं तो दो तीन बार तो वैसे भी कह चुका हूँ भाई मैं तो प्रधान के लिए मैंने तो और काम बहुत रहे हैं और बन लो, कोई दिक्कत है कोई नहीं इस बात की।
टेकराम जी, जो आपके गांव में पंचायत हुई है सुबह, वो कह रहे हैं कि आपने पाँच लाख रुपए लिखवाए थे उस रैली के दौरान, बाद में नहीं दिए, उसका क्या सच है?
कुछ भी नहीं, ना कोई लिखा है किसी ने, ना कि कोई बात है, सब झूठ बोलते हैं। झूठ का प्रोपगंडा एक बदनाम आदमी की छवि को खराब करने के लिए। पैसा तो मैंने तो आज तक गौशाला में जितने भी पैसे दिए, मैं हालांकि मैं किसान हूँ, किसान से ज़्यादा मेरा कोई फैक्ट्री नहीं, कोई मैं सबसे ज़्यादा पैसा देता हूँ। या किसी भी गांव में या किसी गुआंड में जो हमारे जींद जिले में तकरीबन हर एक ने पूछ लियो, मैं इतनी के का रोटी पानी की सेवा जितनी मैं करता हूँ, छत्तीस बरादरी की जो लोग मेरे पास डटते हैं, आज लग हरियाणा में किसी के पास इतने आदमी डटते नहीं। मेरे दिल्ली से भी जहाँ से दूसरी स्टेटों से आदमी आते हैं, छत्तीस जात बिल्कुल हर खाना पीने का, रोटी का, टीके का जितना सेवा मैं लोगों करता हूँ, मैं छत्तीस बरादरी का आदमी हूँ, ऐसी कोई बातें नहीं।
टेकराम जी, ये जैसे राजनीतिक आरोप लगा रहे हैं, कह रहे हैं कि आप बीजेपी के साथ हैं, तो ये आरोप लगा रहे हैं जो पंचायत अभी इकट्ठा हुई है, नए प्रधान को बनाया, उन्होंने आर, आप पे आरोप चंदे का और जो राजनीतिक षड्यंत्र है उसका आरोप लगाया आप पर।
नहीं, आरोप तो झूठे हैं। देखो सरकार साजिश के तहत कंडेला खाप तो एक ऐसी भारत में खाप उभर गया आएगी कि गारे इसमें तीन तारीख की जो रैली हुई, कंडेला खाप तो सारा हरियाणा सरकार के भी, रटका सरकार के भी, केंद्र सरकार के भी, कंडेला खाप क्या होगी। तो ये तो सरकार अपनी साजिश के तहत कमेटी को भी इनको भी तोड़ना चाहे, खाप को भी, लेकिन खाप ने पहले राजा टीम टूटी न बार बार कई झटके लग लिए, कंडेला खाप इसमें मजबूत होगी ना कोई चंदाली बात थी, चंदाली तो हमने कोई बातें को नहीं।
क्या जो ये नए प्रधान बनाए हैं, आप सहमत हैं इस प्रधान से?
नहीं, जब हमने पता ही नहीं सहमत कैसे होंगे, जब ये तो अपनी मर्जी था अपना घर बैठ के सब प्रधान घर बैठ के थोड़ा सोपम बना करें, प्रधान तो चिट्ठी पाटिया करें, गांव इकट्ठे होया करें, गांव में गुआंढ इकट्ठे होंगे वह बनाओगे, किसी दी बनाओ सत्ती बात ये भी कोई बात को नहीं, न्यू थोड़े घर बैठ के अपना बना दिया प्रधान भाई यू प्रधान है और वो कर दिया। सरकार की साजिश होती है भाई आंदोलन को कमज़ोर करो, और कंडेला खाप या रड़के है सरकार के, इस तरह जब इनका सारे पेट में दर्द हो रहा लीडर हरियाणा कदे चेहरा यू tekram kandela टिकैत के बाद हरियाणा चेहरा बड़ा चेहरा tekram kandela आ गया, मामे इन तब हो रहा सारे लोगों ने, सारे लीडर ने हो रहा इस बात का।
टेकराम जी, जैसे कि आपने पहले भी चुनाव लड़ा है, निर्दलीय चुनाव लड़ चुके हैं जींद से, जो आगे जो चुनाव होंगे विधानसभा के, क्या आप आगे चुनाव लड़ेंगे?
हाँ। नहीं नहीं, हमने क्लियर कर चुके हैं कई बार खटखट टोल प्लाजा भी कई दिन पहले कहा था, हमें न किसी की टिकट मांग दे ना हम चुनाव लड़ दे, इस बात के लीडर ज़्यादा परेशान ना हो मेरे तय, क्योंकि हमें तो जिसका जो किसान आदमी आओगा उतनी देख के वोट देवा, आगा हमें एक बार बात करांगे। हमें सारी पार्टी बरत के देख लिया हमने, जितने किसाना ने, किसान ना ही पार्टी का कोई काम नहीं करता, ना कांग्रेस वाले करते, ना बीजेपी वाले करते, ना इनेलो वाले करते, जो किसान की मदद करेगा उनके वोट देंगे और उनकी आगे बढ़ावांगे हम बिल्कुल हंड के।
टेकराम जी, जैसे कि आप कह रहे हैं हम आगे जो राजनीति नहीं करेंगे, चुनाव नहीं लड़ेंगे, तो अभी ये आप पे आरोप, राजनीतिक आरोप लगा रहे हैं जो अभी प्रधान बनाए हुए हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि वो भी कांग्रेस से रिलेटेड है जो प्रधान नए खाप के बनाए हैं अभी, उस पर क्या कहेंगे?
हम्म। हम्म। नहीं है वो तो कांग्रेस का शुरू है, कई साल तक कांग्रेस के वोट दे है, पहले मांगीराम की दिया दा होगा भी अपना कांग्रेस का। मैंने तो रह जाओ पार्टियां में तो सारे लोग हैं, दे जाओ कि इसमें कोई बात नहीं।
गांव क्या स्वीकार करता है नए प्रधान को?
नहीं नहीं, गांव नहीं गुआंड कोई स्वीकार नहीं करता, कोई है नहीं छत्तीस जात का के कारण सब खाप करेगी, वो तो जो फैसला ले खाप करेगी, गांव थोड़ा करेगा।
टेकराम जी, मेरा आपसे आखिरी क्वेश्चन है, जैसे कि आप जब खाप प्रधान बनाए थे उस समय क्या प्रक्रिया रही थी और अब जो खाप प्रधान बनाए हैं आज तो उसकी क्या प्रक्रिया है?
नहीं, वही जो गांव के कारण प्रधान गुजरने के बाद अपना नए प्रधान बना दिए। गांव गुआंडों ने कहा भाई हमने आदमी बनाओ, आपको हमने आदमी दे दिया अपना, वो सारे गुआंडा ने इकट्ठे हो कह दिया भाई प्रधान टेकराम कर दिया। मैं तो गांव का सरपंच था दूसरी बार उस योजना में जब बनाया, पर बोला भाई ठीक है सारा। मैं तो छत्तीस जात का, मैंने तो इतने दिन बड़े सम्मेलन करे हैं आज लग हरियाणा में खाप पंचायतों ने मेरे हरियाणा में किसी करे जो बेटी बचाओ बेटी उत्तरी भारत की खाप पंचायतें प्रधानमंत्री ने जब इसमें पानीपत में करी थी, उसके पहले तो हमने करवा ली थी, उसके भारी देख के तो प्रधानमंत्री ने वो करी थी। तो बेटी बचाओ है, जल बचाओ है, पर्यावरण बचाओ, हम तो हर साल सम्मेलन कराते हैं उत्तरी भारत की खाप पंचायतों कंडेला खाप पर।
धन्यवाद टेकराम जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो साथियों, ये थे हमारे साथ tekram kandela जी। इन्होंने बताया जो चंदे का आरोप है वो बिल्कुल झूठा है और राजनीति की बात जो इन पर लगा रहे हैं कि राजनीतिक षड्यंत्र है, इन्होंने अपने मुंह जुबानी से कहा है कि आगे वो कभी भी चुनाव नहीं लड़ेंगे। तो साथियों, ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। अगर यह वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे Facebook पेज को लाइक करें। अगर यह वीडियो आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।